नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी pf मेंबर्स को बताऊंगा कि आप किस तरीके से 2024 में अपने pf में अपनी Resign Date डाल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यानी कि आप किस तरीके से अपने pf में अपनी कंपनी छोड़ने की तारीख डाल सकते हो, वो भी घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से केवल दो मिनटों के अंदर। आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, आपको कंपनी में भी जाने की जरूरत नहीं है, आप सब कुछ घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ही केवल दो मिनटों के अंदर कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, कई बार ऐसी प्रॉब्लम्स आ जाती है एम्प्लॉयज़ के साथ यानी pf मेंबर्स के साथ कि वो किसी कंपनी में काम करते हैं। मान लीजिए आपने किसी कंपनी में छः महीने काम किया, आपने उस कंपनी में काम करने के बाद उस कंपनी को छोड़ दिया, लेकिन जो कंपनी है, जो ठेकेदार है, वो हमारे pf में हमारी Resign Date नहीं डालती है ताकि हम अपने pf का पूरा पैसा ना निकाल पाएँ और लगातार ठेकेदार और कंपनी हमें परेशान करती है, यानी pf मेंबर को परेशान करती है। तो ऐसे लोगों के लिए आज की वीडियो बहुत ज़्यादा जरूरी होने वाली है, इंपॉर्टेंट होने वाली है। आप लोगों को बता दूं कि आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ही केवल दो मिनटों के अंदर ही अपने pf में अपनी Resign Date यानी कंपनी छोड़ने की तारीख खुद ही डाल सकते हो, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है ना। तो बहुत ज़्यादा जरूरी वीडियो होने वाली है और Resign Date डालने के 2024 के पूरे के पूरे लेटेस्ट प्रोसेस और कंप्लीट प्रोसेस के बारे में इस वीडियो में आप सभी pf मेंबर्स को बताने वाला हूं। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को और पूरा का पूरा तरीका आप लोग को लेटेस्ट तरीका बताते हैं।
देख सकते हो हम लोग pf की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। इस वेबसाइट का जो लिंक है वो आप लोग को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे आप क्लिक करोगे तो आप डायरेक्टली इस वेबसाइट पर आ जाओगे। अब देखिए, अब आप लोग करना क्या है ये मैं आप लोग को बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। जो पुराना प्रोसेस था, जो पुराना तरीका था, उसे पूरी तरीके से EPFO यानी pf ऑफिस द्वारा बदल दिया गया था। मैं आप लोग को बिल्कुल लेटेस्ट तरीका बताऊंगा। तो आपको सिंपली नीचे की तरफ यहाँ पर स्लाइड डाउन करना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा अपना यूएन नंबर डालने का, अपना पासवर्ड डालने का, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ यूएन, यहाँ पासवर्ड और यहाँ कैप्चा फिल करने का, ठीक है ना। तो चलिए फटाफट मैं यहाँ पर अपनी सारी डिटेल्स फिल कर लेता हूँ ताकि मैं आप लोगों को सब कुछ बिल्कुल अच्छी तरीके से समझा पाऊँ और दिखा पाऊँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने सारी की सारी डिटेल्स यहाँ पर फिल कर ली है। अब हमें सिंपली करना क्या है, थोड़ा नीचे की तरफ आओगे तो आपको यहाँ पर साइन इन और रीसेट का ऑप्शन मिलेगा। आपको सिंपली यहाँ पर साइन इन पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो साइन इन पर क्लिक करते ही आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा जो कि पहले से बिल्कुल अलग है। आप कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। ये pf का एक नया अपडेट है जिसमें क्या रूल है कि जितनी भी बार आप अपने pf में लॉगिन करोगे आपके आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यानी pf से लिंक मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा। वो ओटीपी आपको यहाँ फिल करना है और सिंपली ये वाला कैप्चा आपको यहाँ पर फिल करना है और उसके बाद सिंपली सबमिट पर क्लिक कर देना है। चलिए मैं सारी डिटेल्स फिल करके सिंपली यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करता हूँ, उसके बाद आप लोगों से मिलता हूँ।
पर आप देख सकते हैं साइन पर क्लिक करते ही हम लोग सक्सेसफुली pf की पोर्टल पर जो है लॉगिन हो चुके हैं, ठीक है ना। अब हमें यहाँ पर मैं आपको निशान लगा के दिखा देता हूँ, बिल्कुल ध्यान से सुनना आप लोग, ठीक है ना। यहाँ पर हमें पांच ऑप्शन मिल जाते हैं, ठीक है ना। पहला होम का, दूसरा व्यू का, तीसरा मैनेज, चौथा अकाउंट, पांचवा ऑनलाइन सर्विसेज का। हमें सिंपली इस तीसरे वाले ऑप्शन मैनेज पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। मैनेज पे क्लिक करते ही दोबारा आपके सामने पांच ऑप्शन आ जाएंगे। आपको सिंपली लास्ट वाले ऑप्शन मार्क एग्जिट पर क्लिक कर देना है, ठीक है ना। चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ।
मार्क एग्जिट पे क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अब मैं आप लोगों को एक बात समझाऊंगा, बिल्कुल आप लोग ध्यान से समझना, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एम्प्लॉयमेंट का और नीचे ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट एम्प्लॉयमेंट का, ठीक है ना। आपको सिलेक्ट एम्प्लॉयमेंट पे क्लिक करके पता है क्या करना है कि ऐसा होता है ना, बहुत से जो लोग होते हैं उन्होंने एक कंपनी से ज़्यादा में काम किया होता है ना, मतलब तीन चार कंपनी में काम किया होता है ना। तो आप यहाँ पर सिंपली सिलेक्ट एम्प्लॉयमेंट पे जैसे ही क्लिक करोगे, जितनी भी कंपनियों में आपने काम किया होगा सारी कंपनियों के नाम, मेंबर आईडी आपके सामने यहाँ पर आ जाएगी, आप लोग देख सकते हैं। अब भैया जिस भी कंपनी में आपको Resign Date डालना होगा आप सिंपली उस पर, जैसे कि मुझे इस कंपनी में डालना है इस पर टिक कर देंगे। अब ध्यान रहे यहाँ पर केवल वही कंपनियाँ शो होंगी जिनमें Resign Date नहीं डला है, समझ रहे हो ना आप लोग, मतलब जिसमें कंपनी छोड़ने की तारीख नहीं डली वही सारी कंपनियां यहाँ पर डली होंगी, ठीक है ना, सबका नाम आ जाएगा। तो हमें मान लो यहाँ पर पहली वाली कंपनी में रिजाइन देना है, समझ आ रहा है ना आप लोगों को बिल्कुल अच्छी तरीके से। तो हमें यहाँ पर पहली वाली कंपनी में रिजाइन देना है तो मैं यहाँ पर पहली पे टिक कर देता हूँ। पहले पे टिक करते ही गेटिंग एम्प्लॉयमेंट डिटेल आएगा, यहाँ पर डिटेल आ गई सारी की सारी। अब बिल्कुल ध्यान से सुनना भैया, बहुत जरूरी बात जहाँ पर बहुत बहुत से PF मेंबर्स कंफ्यूज जाते हैं। यहाँ पर ऑप्शन आएगा select date of exit EPF, ठीक है ना। यहाँ पर सिलेक्ट का ऑप्शन मिलेगा, नीचे आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने एक कैलेंडर आएगा। कैलेंडर में अब देखिए बहुत से लोग कहते हैं कि सर इसमें महीने की कौन सी डेट डालें, मतलब तारीख कौन सी डालें, सर हमें तारीख में कंफ्यूजन है कि हम कौन सी कंपनी छोड़ने की तारीख डालें। तो यहाँ पर जो भी मंथ आता है, मंथ तो ऑटोमेटिकली सिलेक्ट होगा, ठीक है ना। आप यहाँ पर महीना ऑटोमेटिकली, जैसे मार्च आ गया, आपने मार्च में कंपनी छोड़ी थी, महीना ऑटोमेटिकली सिलेक्ट होगा, आप सिर्फ डेट सिलेक्ट कर लेते हो। तो जो डेट में कंफ्यूजन है वो मैं दूर करता हूँ सिर्फ एक सेकंड के अंदर कि आपको यहाँ पर मंथ की सेकंड लास्ट या फिर लास्ट डेट डालनी है, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पर सेकंड लास्ट डेट डाल देता हूँ तीस। हमेशा आपको, जी हाँ हमेशा आपको, जैसे मैंने तीस डाल दिया, जितने का भी महीना है उससे एक दिन पहले, जैसे इकतीस का महीना है तीस तारीख डाल दी। दोबारा यहाँ पर ऑप्शन आएगा रीसिलेक्ट डेट ऑफ एग्जिट का, तो जो हमें जैसे, जैसे हमने अभी तीस तारीख डाली थी, दोबारा यहाँ पर भैया हम यहाँ पर तीस सिलेक्ट कर देते हैं। ध्यान रहे जो आपने पहले डाला तो वही डालना है, वरना मिसमैच हो जाएगा। मैं दोबारा तीस पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है, तीस तारीख डाल दी। तीस तारीख डालते ही अब यहाँ पर एक बहुत ही ज़रूरी जो जहाँ पर PF मेंबर्स गलती कर देते हैं और उनका पैसा फंस जाता है, सिलेक्ट रीज़न ऑफ एग्जिट, कि आपको यहाँ पर रीज़न कौन सा डालना है, सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपसे कह सकते हैं एक दो तीन चार रीज़न आएंगे। बहुत से लोग गलती कर देते हैं, रिटायरमेंट डाल देते हैं, पावर ऑफ डिसेबलमेंट डाल देते हैं, सॉरी परमानेंट डिसेबलमेंट डाल देते हैं। तो आपको क्या करना है, हर टाइम यहाँ पर सेसेशन शॉर्ट सर्विस लास्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जी हाँ, इस वाले ऑप्शन पे आपको टिक कर देना है। चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ, यही बिल्कुल सही रीज़न है। इस पर टिक करने के बाद आपके सामने यहाँ कंसेंट आएगा, कंसेंट पे क्लिक कर देना है। मैं आपको बिल्कुल सरल भाषा में सब कुछ बता रहा हूँ और समझा रहा हूँ, ठीक है ना। उसके बाद जो भी आपके आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है, रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करके आपको यहाँ पर ओटीपी सिंपली आपके मोबाइल नंबर पर जाएगा, नीचे ओटीपी फिल कर देना है, आपको सिंपली यहाँ पर कंसेंट पे क्लिक कर देना है और सबमिट कर देना है। बस कुछ ही स्टेप्स में जो यहाँ पर आप देख सकते हैं, बस जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करोगे आपके जो PF में है वो Resign Date सक्सेसफुली अपडेट हो जाएगी। जैसे मैंने एक कंपनी का करके दिखाया, आपके जितनी भी कंपनी है आप स्टेप बाय स्टेप सभी कंपनियों में Resign Date डाल सकते हैं बहुत ही आसानी से। तुरंत अप्रूवल मिल जाएगा, तुरंत Resign Date चढ़ जाएगी आपको, उसके बाद कहीं जाने की जरूरत नहीं है, कंपनी से कोई मतलब नहीं है। समझ आ गया आप लोगों को। बाकी कोई डाउट हो इस वीडियो से रिलेटेड तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, बता दूंगा। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।